स्क्रीन पे एक आर्टिकल देख रहे हैं आप, जिसमें अमेरिका को ईरान कह रहा है, दूर रहना, इस मामले में एंट्री लेने की कोशिश नहीं करना। क्या अब एक बड़ा जंग कुछ ही दूर है? जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ भारत के चुनावों में क्या चाइना कर सकता है घोटाला? आखिरकार माइक्रोसॉफ्ट ने कौन सी बड़ी बात चेताई है? जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है, हमेशा की तरह जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। ईरान और इजराइल के बीच इस समय तनाव चरम पर है। सीरिया में ईरानी दूतावास पर इजरायली हमले के बाद दोनों देशों की ओर से आक्रामक बयानबाजी हुई है। ईरान ने हमले का बदला लेने की बात कही है तो इजराइल ने किसी भी अटैक का जवाब देने की हुंकार भरी है। ऐसे में इस बात का भी अंदेशा है कि दोनों देश सीधी लड़ाई में शामिल हो सकते हैं। दोनों देशों में लड़ाई छिड़ी तो ये काफी भीषण होगी। इसकी वजह है दोनों देशों के पास मजबूत सैन्य साजो सामान है। वैसे आपको बता दें, यहाँ पर सीरिया में अपने वाणिज्यिक दूतावास पर हमले के बाद ईरान बुरी तरीके से भड़का हुआ है। हमले के लिए इजराइल को जिम्मेदार ठहराते हुए जवाब देने की तैयारी शुरू कर दी है। मध्य पूर्व में ईरान के प्रॉक्सी चरमपंथी संगठन हिजबुल्लाह ने भी इजराइल को चेतावनी देते हुए कहा है कि वो युद्ध के लिए तैयार है। लेबनान की सीमा पर इजराइल और हिजबुल्लाह के बीच गोलीबारी तेज होने की भी खबर है। इस बीच ईरान ने अमेरिका को इस मामले से दूर रहने को कहा है ताकि इस लड़ाई की आंच में अमेरिका न झुलसे। ईरान ने बताया है कि उसने अमेरिका को लिखित संदेश भेजकर आगाह कर दिया है। ईरानी राष्ट्रपति के राजनीतिक मामलों में deputy chief of staff Mohammad Jamshidi ने एक्स पर इजरायली प्रधानमंत्री का जिक्र करते हुए लिखा कि एक लिखित संदेश में ईरान ने अमेरिका को नेतन्याहू के जाल में न फंसने की चेतावनी दी है। अमेरिका को अलग हट जाना चाहिए ताकि आपको आंच न आए। जमशीदी ने आगे कहा कि वॉशिंगटन ने जवाब में ईरान से अमेरिकी ठिकानों पर नहीं करने को कहा हमला, और हालांकि ईरान के भेजे गए कथित संदेश पर अमेरिका ने कोई टिप्पणी नहीं की है। अमेरिकी मीडिया आउटलेट सीएनएन की रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका भी हाई अलर्ट पर है। एक बेनाम अधिकारी के हवाले से कहा गया कि अमेरिका क्षेत्र में इजरायली और अमेरिकी ठिकानों के खिलाफ ईरान की तरफ से महत्वपूर्ण प्रतिक्रिया की तैयारी कर रहा है। कहा जा रहा है कि दो अमेरिकी अधिकारियों के अनुसार बाइडेन प्रशासन इस बात को लेकर चिंतित है कि इजराइल के अंदर सैन्य और खुफिया ठिकानों के खिलाफ हमला हो सकता है। ब्लूमबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में अमेरिका के एक असामान्य कदम के बारे में भी बताया, जिसमें बाइडेन प्रशासन ने ईरान को सीधे सूचित किया है कि उसे दमिश्क में सोमवार को हुए हमले के बारे में पहले से कोई जानकारी नहीं थी। ये जाहिर करता है कि अमेरिका को ईरान की तरफ से बड़े जवाब की आशंका है और इसे अमेरिका के मध्य पूर्व में अपनी सेना और सैन्य ठिकानों पर हमले की कोशिश करते हुए देखा जा सकता है।
बीते सोमवार को सीरिया की राजधानी दमिश्क में ईरान का वाणिज्य दूतावास एक हवाई हमले में ध्वस्त हो गया। इसमें ईरान की elite force Islamic Revolutionary Guards Corps के टॉप जनरल मोहम्मद रेजा जहीदी और उनकी डिप्टी की मौत हो गई। ईरान ने कहा कि वो इस हमले के जिम्मेदार इजराइल को जवाब देगा और इसका समय वो खुद तय करेगा। हालाँकि ये साफ नहीं है कि ईरान क्या इजराइल पर सीधे हमला करेगा या लेबनान में स्थित हिजबुल्लाह जैसे किसी प्रॉक्सी संगठन के माध्यम से जवाब देगा। खैर, अब यहाँ पर जो कुछ भी हो रहा है वो एक अलग चीजें दिखा रही है। हो सकता है अगर ये जंग होता है तो समझ लीजिए कि ये जंग बहुत बड़ा रूप ले सकता है। जहाँ एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ लोकसभा चुनाव को लेकर माइक्रोसॉफ्ट ने अपने रिपोर्ट में एक बड़ी चेतावनी दी है। कंपनी ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा है कि चीन भारत में लोकसभा चुनाव को प्रभावित करने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंटेंट का इस्तेमाल कर सकता है। यही नहीं, माइक्रोसॉफ्ट ने अमेरिका और दक्षिण कोरिया में होने वाले चीन के एआई कंटेंट से प्रभावित हो सकते हैं चुनाव, ये भी कहा है। भारत में होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने एक अलर्ट जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि अमेरिका और दक्षिण कोरिया जैसे देशों में होने वाले अन्य चुनाव में भी ऐसी सामग्री प्रभावित हो सकती है। माइक्रोसॉफ्ट ने कहा कि चीन सोशल मीडिया के माध्यम से एआई जनरेटेड सामग्री प्रसारित करेगा जो हाई प्रोफाइल चुनावों को प्रभावित करेगा। दरअसल चीनी कंपनियां मीम्स, वीडियो और ऑडियो के साथ तेजी से प्रयोग कर रही हैं। एक बयान में माइक्रोसॉफ्ट ने कहा कि चीन कुछ एआई के जरिए कंटेंट तैयार कर रहा है, जिनके जरिए भारत, दक्षिण कोरिया और अमेरिका में होने वाले चुनाव के परिणामों पर असर पड़े। माइक्रोसॉफ्ट ने कहा कि कुछ लीडर्स ने एआई जनरेटेड मीडिया को बढ़ावा देने की इच्छा दिखाई है। इसके अलावा चीन ने वीडियो, मीम्स और ऑडियो कंटेंट के जरिए चुनावों पर प्रभाव डालने के लिए कोशिशें तेज की है। माइक्रोसॉफ्ट ने उन देशों को चीन के पैतरे से अलर्ट करते हुए याद दिलाया है कि फ्लैक्स टाइफून नामक एक चीनी सर्वर ने यूएस फिलीपींस सैन्य अभ्यास से जुड़ी संस्थाओं को टारगेट किया था। माइक्रोसॉफ्ट ने बताया कि उसने 2023 में फिलीपींस, हांगकांग, भारत और अमेरिका में भी कुछ प्रतिष्ठानों को टारगेट किया है। आज की डेट में अगर एआई की बात करें तो एआई बहुत तेजी से आगे निकल गया है और एआई का इस्तेमाल अब इस रूप से होता है कि कौन सा कंटेंट असली है और कौन सा कंटेंट नकली है, इसको लेकर कुछ भी कह पाना बहुत मुश्किल हो गई है। यही वजह है कि यहाँ पर एआई को लेकर कई तरह की बातें कही जा रही है। जैसे कि पहली राजनेता जो शिकार बनी एआई की, वो थी इटली की राष्ट्राध्यक्ष जॉर्जिया मेलोनी। और इसका हमने देखा कि किस तरीके से आखिरकार मानहानि का केस तक करना पड़ गया और मानहानि के लिए उन्होंने बड़ा दावा भी ठोक दिया। दरअसल जो देश खुद एक बिलियन डॉलर फंड लगा रहा है, आखिर उस देश के राष्ट्र अध्यक्ष को ऐसा क्यों करना पड़ा? तो इनकी तस्वीरों का इस्तेमाल करके और एआई का इस्तेमाल करके जॉर्जिया मेलोनी के ऐसे वीडियोज बनाए गए जो वीडियो उनकी छवि को बहुत ज़्यादा धूमिल कर सकती ही थी और धूमिल कर भी रही थी। जब ये वीडियो उनके सामने आया तब उन्होंने जाकर इस पर एक्शन लिया और इस एक्शन के बाद दुनिया को समझ में आया कि एआई का कितना खतरनाक इस्तेमाल हो सकता है। अब कहा जा रहा है कि इसी खतरनाक इस्तेमाल को कर सकता है चाइना, और चाइना इस इस्तेमाल को करके चुनावों को प्रभावित कर सकता है। कैसे? तो कोई नेता है जिसकी छवि बहुत अच्छी है, उसकी छवि को बिगाड़ कर दुनिया के सामने पेश कर सकता है ताकि जनता को ये लगे क्या हमारा नेता ऐसा है, हम तो कुछ और सोच रहे थे। हाल फिलहाल में कई बार देखा गया है किस तरीके से एआई वॉइस का इस्तेमाल किया गया है और यहाँ पर सचिन तेंदुलकर से लेकर विराट कोहली तक सबका इस्तेमाल किया गया है बेटिंग ऐप को बेचने के लिए। तो ऐसे में ये चीज़ें बन सकती है एक बहुत बड़ा खतरा, ये कोई बड़ी बात नहीं है और जनता इस चीज़ से अभी तक पूरी तरीके से वाकिफ़ नहीं है क्या है एआई क्या नहीं है। अगर जनता के सामने ऐसे कंटेंट सामने आते हैं जो कि रिस्की हो तो उन्हें समझ में नहीं आएगा, उन्हें वो वास्तविक ही लगेगा। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर ज़रूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।